गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम लोग ज्योग्राफी यानी NCERT Geography का जो क्लास 11 है उसका हम लोग प्रायोगिक ज्योग्राफी यानी प्रायोगिक भूगोल पढ़ रहे थे। यह मुख्यतः मैप पर बेस्ड है, यानी मैप के बारे में ही सब कुछ बताया जाता है। तो इसी में पहला हम लोग देखे थे मैप यानी मानचित्र का परिचय और उसका इतिहास, और आज हम लोग देखेंगे मानचित्र मापनी क्या है। सबसे पहले यह जानेंगे कि मापनी के बारे में, उससे जुड़े हुए कुछ शब्दावली देखेंगे और फिर इसका अध्ययन करेंगे। तो यहाँ देखिए, हम लोग अध्याय एक में क्या देखें कि मापनी सभी प्रकार के मानचित्रों के लिए आवश्यक तत्व है। यह इतनी अधिक महत्वपूर्ण है कि अगर रेखाओं एवं बहुभुजों का एक जाल बिना मापनी के बनाया जाए तो उसे केवल एक रेखाचित्र ही कहेंगे। यानी उसका अगर कोई पैमाना न हो कि बताया न जाए कि वह जो स्केल है या जो मानचित्र है उसमें इसका जो एक यूनिट है, एक इंची कहिए, एक सेंटीमीटर कहिए, उसके बराबर क्या, ऐसा कुछ नहीं, वाट नहीं है, तो यह क्या है, तो सिर्फ और सिर्फ एक रेखा चित्र है, यानी कि यह सिर्फ समझने के लिए है। मापनी इतनी महत्वपूर्ण क्यों है, यह क्वेश्चन है। इसका अर्थ क्या होगा, मानचित्र पर मापनी को दिखाने के विभिन्न तरीके कौन-कौन से हैं, क्षेत्र एवं दूरियों को मापने में मापनी कितनी उपयोगी है, इस तरह के प्रश्नों का उत्तर इस अध्याय में मिलेगा। तो सबसे पहले देखते हैं कुछ एब्रीविएशन यानी शब्दावली, जैसे अंश। अंश मतलब क्या, तो भिन्न में रेखा के ऊपर स्थित अंक को अंश कहते हैं। यानी कि भिन्न क्या होता है, इसे यह लिख दिया जाए एक बटा दो, एक बटा चार, एक बटा पाँच, जो इस टाइप के जो लेटर लिखा मिलेगा वही भिन्न होता है, जिसमें ऊपर वाला अंश होता है और नीचे वाला हर, यानी एक क्या होगा अंश होगा और दो क्या है तो यह हर है। तो भिन्न में रेखा के ऊपर स्थित अंक को अंश कहते हैं। उदाहरण के लिए एक अनुपात यह पचास हजार, मतलब यह कैसे लिखा जाएगा, एक ऊपर रहेगा और नीचे दहाई सैकड़ा हजार दस हजार पचास हजार रहेगा, तो इसमें एक अंश है। दूसरा है निरूपक भिन्न। तो निरूपक भिन्न क्या होता है, मानचित्र अथवा प्लान की मापनी को प्रदर्शित करने की एक ऐसी विधि जिसमें मानचित्र या प्लान पर दिखाई गई दूरी तथा धरातल की वास्तविक दूरी के बीच के अनुपात को भिन्न के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, वही क्या कहेगा, निरूपक भिन्न, यानी एक अनुपात बता दिया जाएगा। हर तो अंश जान गए तो उसके नीचे वाला हर होगा, यानी कि इसमें पचास हजार क्या है तो यह हर है।
आगे देखते हैं कि अब क्वेश्चन है कि मापनी क्या है। आपने मानचित्रों में अवश्य देखा होगा जिसमें एक रेखिका समान विभाजकों को व्यक्त करती है तथा प्रत्येक का मान किलोमीटर या मील में अंकित होता है। मानचित्र पर धरातल की दूरियों का पता लगाने के लिए इन विभाजनों का उपयोग किया जाता है। दूसरे शब्दों में मापनी मानचित्र पर दिखाए गए संपूर्ण पृथ्वी या इसके किसी आंशिक भाग के साथ मानचित्र के संबंध को दर्शाता है। इस संबंध में मानचित्र पर किन्हीं दो स्थानों के बीच की दूरी एवं धरातल पर उन्हीं दोनों स्थानों के बीच की वास्तविक दूरी के अनुपात के रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं। यानी कि कल्पना करें कि यहाँ से मान लेते हैं कि दिल्ली का दूरी एक हज़ार किलोमीटर है। अब अगर हम मैप पर यहाँ से और जो दिल्ली का दूरी है एक हज़ार किलोमीटर, और अब यहाँ पर हम लिख दें कि जो मैप बना है उसमें एक सेंटीमीटर बराबर एक सौ किलोमीटर, तो जो मेरा मैप होगा उस मैप पर ये हमारे पॉइंट से दिल्ली की दूरी कितना होना चाहिए, तो दस सेंटीमीटर होना चाहिए। मानचित्र एवं धरातल के आपसी संबंधों को तीन विधियों से व्यक्त किया जाता है। पहला मापनी का प्रकथन, दूसरा आलेखी या ग्राफी विधि और तीसरा निरूपण भिन्न यानी आर एफ। तो देखते हैं क्या क्या है। उपरोक्त विधियों के अपने अपने लाभ हैं एवं उसकी कुछ लिमिटेशन यानी सीमाएं हैं, किंतु इन तथ्यों को जानने से पूर्व यह जानने का प्रयास करें कि सामान्यतः मापनी की माप की एक अन्य पद्धति के द्वारा कैसे व्यक्त किया जाता है। धरातल पर दो बिंदुओं के बीच की क्षैतिज दूरी को मापने के लिए किलोमीटर, मीटर एवं सेंटीमीटर इत्यादि का प्रयोग किया जाता है। प्रायः आपने हम लोगों ने मील, फरलॉन्ग, गज व फीट आदि के बारे में भी सुना होगा। ये सब की क्या है, ये सब दूरी मापने के की स्केल है, उसका पैमाना है। विश्व के विभिन्न देशों में माप के लिए उपयोग में लाई जाने वाली ये जो विभिन्न पद्धतियां हैं, इनमें से पहली पद्धति को माप की मैट्रिक यानी मीटरीय प्रणाली कहते हैं। मीटर यानी भारत में जिसका उपयोग भारत एवं विश्व के अन्य देशों में किया जाता है, जिसमें क्या होगा, मीटर, किलोमीटर, सब कुछ मीटर या सेंटीमीटर में ही उसका निर्धारण किया जाता है। और दूसरी पद्धति को माप की अंग्रेजी प्रणाली कहते हैं, जिसका उपयोग यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका, इंग्लैंड दोनों स्थानों में प्रचलित है। रेखीय दूरियों को मापने तथा दिखाने के लिए उन्नीस सौ सत्तावन के पूर्व इस प्रणाली का उपयोग भारत में भी होता था। तो जैसे देखिए यहाँ पर माप की मैट्रिक प्रणाली, यानी कि इसमें मीटर ही सब कुछ है। तो एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर बराबर दस मिलीमीटर। यानी क्या समझे, सबसे छोटी इकाई दस मिलीमीटर और सबसे बड़ा इसमें एक किलोमीटर इसका यूनिट है। वही माप की जो अंग्रेजी प्रणाली थी, जो आज़ादी से पहले भारत में भी थी और आज इंग्लैंड और अमेरिका में लागू है, उसमें सबसे बड़ी संख्या क्या है तो मील है, छोटी है इंच। तो देखिए बारह इंच बराबर एक फुट, फिर तीन फुट बराबर एक यार्ड, वहीं दो सौ बीस यार्ड बराबर एक फरलॉन्ग और आठ फरलांग बराबर एक मील होता है। यानी मील से छोटी फरलॉन्ग, फरलांग से छोटी यार्ड, यार्ड से छोटा फुट और फुट से छोटा इंच होता है। और हम लोग जानते हैं कि एक इंच बराबर क्या होता है, तो एक इंच बराबर दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होता है। इतना अगर पता हो जाए तो आप सब कुछ निकाल ले सकते हैं। मापनी को व्यक्त करने की कुछ विधियां हैं, जैसे जैसा कि पूर्व में स्पष्ट किया गया है कि मानचित्र की मापनी को कई विधियों के द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। यहाँ तक यह प्रयास किया गया है कि इन विधियों का उपयोग किस प्रकार किया जाता है तथा उनके लाभ एवं सीमाएं क्या-क्या हैं। मापनी का प्रकथन, यह क्या है? मानचित्र की मापनी को जब लिखित प्रकथन में व्यक्त किया जाता है तो उसे मापनी का प्रकथन कहते हैं। उदाहरण के लिए देख लीजिए, जैसे यदि मानचित्र पर एक सेंटीमीटर बराबर दस किलोमीटर लिखा जाए तो इसका अर्थ हुआ कि मानचित्र पर एक सेंटीमीटर की जो दूरी है वह धरातल की दस किलोमीटर की दूरी के बराबर होगी। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण, यदि मैप पर हम एक इंची के बराबर नीचे लिख देते हैं दस मील, यानी एक इंच का जो मानचित्र की दूरी होगी वह धरातल के दस मील के बराबर है। यह मापनी प्रदर्शित करने की विधियों में सबसे सरल विधि है। कभी-कभी एक पद्धति से परिचित लोग दूसरी पद्धति में दी गई मापनी के कथन को नहीं समझ पाते। इसी प्रकार वास्तविक मानचित्र को बड़ा या छोटा करने पर इसकी मापनी पूर्ववत नहीं रहती तथा इसके लिए एक नई मापनी की गणना करनी पड़ती है। ऐसा स्थिति, ऐसी स्थिति में मापनी व्यक्त करने की अन्य विधियों का उपयोग किया जाता है। जैसे एक होगा आलेखी अथवा ग्राफ विधि। इसमें क्या होगा, मापनी की दूसरी विधि में मानचित्र पर किन्हीं दो स्थानों के बीच की दूरी एवं धरातल पर उन्हीं दो स्थानों के बीच की दूरी को एक क्षैतिज मापनी के द्वारा दिखाया जाता है, जिस पर प्राथमिक एवं द्वितीय विभाजक चिन्ह होते हैं।
इस आलेखी मापनी अथवा रेखिका मापनी भी इसे कहते हैं। हम लोग देखेंगे क्या होगा। मापनी में माप को किलोमीटर या मीटर में ही व्यक्त किया जाता है। किसी अन्य रेखिका मापनी में माप की इकाई को मील या फरलॉन्ग में भी व्यक्त किया जा सकता है। मापनी के प्रकथन की तरह ही यह विधि भी केवल उन्हीं के लिए उपयुक्त है जो मापनी में प्रयुक्त विशिष्ट इकाई से परिचित हो। इसके विपरीत मानचित्र को बड़ा या छोटा करने पर भी आलेखी मापनी मान्य रहती है। इसमें आलेखी मापनी की यह एक प्रमुख विशिष्टता है। तो आलेखी मापनी में नीचे इस तरह दिया रहेगा, मतलब यह मीटर से शुरू है और यहाँ पर किलोमीटर तक जाके खत्म हो जाएगा। और आलेखी मापनी में यहाँ देख लेते हैं तो यहाँ से यहाँ तक एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर, फिर इसका डिवाइडेशन यहाँ कर दिया, एक किलोमीटर यहाँ पाँच सौ मीटर या सौ मीटर, फिर इस तरह से इसका बंटवारा होगा। और इसमें यहाँ दिया हुआ है जो मैप पर हमारा एक यूनिट होगा उसके बराबर में क्या है यहाँ पर, तो यह है इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस पचास हज़ार मीटर या पचास हज़ार किलोमीटर बराबर एक किलोमीटर, सॉरी यह पचास हज़ार मीटर बराबर एक जो मैप का जो हमारा क्या होगा, तो मैप पर जो एक सेंटीमीटर होगा वह पचास हज़ार सेंटीमीटर के बराबर होगा। और निरूपक भिन्न यह क्या है, तो मापनी प्रदर्शित करने की तीसरी विधि निरूपक भिन्न है। यह मानचित्र पर दी गई दूसरी तथा धरातल पर उन्हीं दूरियों के बीच के अनुपात को व्यक्त करती है। मापनी में व्यक्त इकाइयों के उपयोग ने इस विधि को सबसे उपयुक्त बना दिया है। इसे प्रायः भिन्न के रूप में व्यक्त किया जाता है क्योंकि यह दर्शाता है कि मानचित्र पर दिखाने के लिए वास्तविक विश्व को कितना छोटा किया गया है। उदाहरण के लिए एक अनुपात चौबीस हजार एक भिन्न दिखाता है, जिसका अर्थ क्या हुआ कि मानचित्र पर जो दूरी दी गई है उस पर जो इकाई एक है उसके बराबर रियल में यानी भूमि पर की दूरी जो होगी वह चौबीस हजार यूनिट होगा। निरूपक भिन्न का अंश जो मान लेते ऊपर अंश एक है और नीचे चौबीस हजार हो गया, तो यह ऊपर वाला अंश है, तो अंश हमेशा एक इकाई होगा। इसे किसी भी इकाई में माना जा सकता है। यह मैप बनाने वाले पर डिपेंड करता है कि वह एक के अनुपात में कितना रखता है, चौबीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दस लाख, पंद्रह लाख में भी। इसे किसी भी इकाई में मापा माना जा सकता है, जैसे कि एक मिलीमीटर या एक सेंटीमीटर या एक इंच धरातल पर क्रमशः चौबीस मिलीमीटर, चौबीस हज़ार सेंटीमीटर, चौबीस हज़ार इंच को दर्शाया जा सकता है। यहाँ यह भी याद रखना चाहिए कि इकाइयों के भिन्न को मैट्रिक या अंग्रेजी पद्धति में बदलते समय सेंटीमीटर या इंच की इकाइयों का उपयोग सामान्यतः परिपाटी के अनुसार लिया जाता है। निरूपक भिन्न विधि में मापनी की इकाई को व्यक्त करने का यह तरीका इस विधि को सर्वात्रिक मान्य एवं उपयोज्य बनाता है। आइए एक अनुपात छत्तीस हजार के निरूपक भिन्न को निरूपक भिन्न विधि की सर्वात्रिक प्रकृति के रूप में समझें। यदि दी गई मापनी एक अनुपात छत्तीस हजार है तो मैट्रिक प्रणाली से परिचित व्यक्ति दी गई इकाइयों को सेंटीमीटर में बदलकर पढ़ेगा। यदि मानचित्र पर एक इकाई दूरी को एक सेंटीमीटर तथा छत्तीस हजार इकाइयों को दूरी को धरातल में छत्तीस हजार सेंटीमीटर के रूप में वो पढ़ेगा तो निरूपक भिन्न को साधारण कथन में बदला जा सकता है, यानी एक सेंटीमीटर बराबर तीन सौ साठ मीटर। यहाँ भिन्न के हर में सेंटीमीटर की संख्या को सौ से भाग देकर भी मीटर में बदल सकते हैं। यानी नीचे क्या है छत्तीस हजार, इसमें अगर सौ से भाग दे दीजिए, दो जीरो से दो जीरो कट गया, यानी तीन सौ साठ मीटर बचेगा। अंग्रेजी प्रणाली से परिचित एक अन्य व्यक्ति दी गई मापनी को अपनी सुविधा अनुसार इसे इंच में बदल सकता है। एक इंच मापनी को एक हज़ार गज के रूप में वो समझेगा। तो उसके लिए क्या करेगा, अगर छत्तीस हज़ार इंच है तो वह उसको छत्तीस हज़ार में एक हज़ार से भाग दे देगा। तब क्या होगा, वो समझेगा कि छत्तीस हज़ार छत्तीस गज हो गया, या छत्तीस से भाग देने पर एक हज़ार प्राप्त हो जाएगा, एक हज़ार गज होगा वह। और मापनी का रूपांतरण कैसे होता है देख लीजिए। इस प्रकार मापनी प्रदर्शित करने वाले उपयुक्त विधियों के अध्ययन के पश्चात मापनी के प्रकथन को निरूपक भिन्न में एवं निरूपक भिन्न को मापनी के प्रकथन में परिवर्तित किया जा सकता है। मापनी के प्रकथन को निरूपक भिन्न में बदलना, यानी जो कहा गया है उस पर दिया गया है कि एक बराबर मान लेते हैं कि यहाँ पर दस हज़ार, इसको हमको चेंज करना है। एक मानचित्र की मापनी में दिए गए चार मील को एक इंच में व्यक्त करने वाले मापनी के प्रकथन को निरूपक भिन्न में बदलिए। मतलब क्या समझें, निम्नलिखित चरणों के द्वारा दी गई मापनी को निरूपक भिन्न में बदला जा सकता है। जैसे कि एक इंच दूरी धरातल की चार मील दूरी को यह व्यक्त कर रहा है। अब हम लोग को यानी कि एक इंच बराबर क्या, धरातल का चार मील, तो एक इंच बराबर चार गुना तिरसठ हजार यानी एक मील बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच होता है। याद कीजिए, एक मील बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच। तो इस प्रकार एक इंच बराबर, तो इसमें एक इंच बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच, तो एक इंच बराबर, तो एक इंच बराबर चार मील है, तो एक इंच बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच गुना चार यानी दो लाख तिरपन हजार चार सौ चालीस इंच को यह व्यक्त करेगा। यानी कि अनुपात क्या होगा, एक अनुपात दो लाख तिरपन हजार चार सौ चालीस इसका अनुपात होगा। दूसरा, निरूपक भिन्न को मापनी के प्रकथन में परिवर्तित करना है। मतलब इसमें दिया हुआ है कि एक अनुपात दो लाख तिरपन हजार चार सौ चालीस को और मापनी के प्रकथन यानी मैट्रिक प्रणाली में बदल देना है।
बताना, इसको शॉर्ट रूप करना है। मतलब एक अनुपात दो लाख तिरपन हज़ार चार सौ चालीस का अर्थ क्या हुआ कि एक इकाई अगर दूरी है उसके बराबर रियल में दो लाख तिरपन हज़ार चार सौ चालीस यूनिट धरातल पर होगा। अब दो लाख तिरपन हज़ार चार सौ चालीस जो मेरा है इसको अगर हम शॉर्ट करें, अगर हम एक सेंटीमीटर है, एक सेंटीमीटर, तो इसको हम अगर किलोमीटर में बदलना चाहें तो दो लाख तिरपन हज़ार चार सौ चालीस में और किलोमीटर में बदल देना है उसको, तो क्या करेंगे, तो एक किलोमीटर बराबर इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, एक लाख सेंटीमीटर होता है। तो इसमें हम एक लाख से भाग दे देंगे, बराबर हो जाएगा एक सेंटीमीटर बराबर दो दशमलव पाँच तीन चार चार किलोमीटर हो जाएगा यह। मतलब इसमें जो मैप का एक सेंटीमीटर बराबर दो दशमलव पाँच तीन किलोमीटर को यह व्यक्त करेगा। आरेखी या रेखिका मापने की रचना कैसे होती है यह जानेंगे, थोड़ा देख लेते हैं। आरेखी या रेखिका मापनी की रचना एक अनुपात पचास हजार मापक पर निर्मित मानचित्र के लिए एक आलेखी मापनी की रचना कीजिए। इसमें एक किलोमीटर तथा उसको हम लोग या तथा मीटर पढ़े जा सकते हैं। मतलब परिपाटी के अनुसार एक आलेखी मापनी बनाने के लिए लगभग पंद्रह सेंटीमीटर की लंबाई ली जाती है। और निम्न चरणों में एक अनुपात पचास हजार का अर्थ क्या हुआ कि पृथ्वी मैप का एक बराबर धरातल पर पचास हजार इकाई, अगर एक बराबर एक सेंटीमीटर और यह तो पचास हजार सेंटीमीटर, तो यह अगर पंद्रह सेंटीमीटर होगा तो यह पचास हजार गुना पंद्रह उतना सेंटीमीटर, लेकिन इसको किलोमीटर में बदलना हो इसमें एक लाख से भाग दे देंगे, यानी पंद्रह सेंटीमीटर बराबर सात दशमलव पाँच किलोमीटर होगा। यहाँ देखिए सात दशमलव पाँच किलोमीटर एक पूर्णांक नहीं है, इसलिए हम इसे पाँच या दस किलोमीटर को पूर्णांक के रूप में ले सकते हैं। इस प्रश्न में सात दशमलव पाँच का निकटतम मान पाँच को पूर्णांक के रूप में लिया जा सकता है। तो इस प्रकार पाँच किलोमीटर की रेखा को लंबाई में व्यक्त करने के लिए क्या किया जाएगा, तो सात दशमलव पाँच किलोमीटर को पंद्रह सेंटीमीटर की रेखा के द्वारा व्यक्त किया जाता है और पाँच किलोमीटर को पंद्रह गुना पाँच बटे सात बटा पाँच की रेखा में व्यक्त करेंगे और पाँच किलोमीटर को दस सेंटीमीटर की रेखा के द्वारा व्यक्त किया जाएगा। पंद्रह पच्चीस पचहत्तर और में सात सेवन पॉइंट फाइव से अगर भाग देंगे तो कितना आएगा, तो दस बजेगा, तो यानी पाँच किलोमीटर बराबर दस सेंटीमीटर की रेखा हो जाएगी। आरेखी मापनी की को निम्नलिखित चरणों में बनाया जाता है। सबसे पहले क्या किया जाएगा, दस सेंटीमीटर की एक सीधी रेखा खींचा जाएगा तथा इसे पांच बराबर मुख्य भागों में विभाजित कर दें। इस तरह से बाएं वाले एक मुख्य भाग को छोड़कर, यानी बाएं से एक मुख्य भाग को छोड़ देंगे, और दो, अब रेखा के बाएं भाग को दस बराबर भागों में उसको डिवाइड कर दें, छोटा दस, दस बराबर एक किलोमीटर हो गया। अब आप हम लोग उसको जीरो से शुरू करते हुए प्रत्येक भाग को सौ मीटर के मान के द्वारा उसको यहाँ पर चिन्हित करें किया जाएगा और दो चार पाँच भागों में उसको विभाजित कर सकते हैं और प्रत्येक भागों के लिए पाँच सौ, दो सौ पचास, दो सौ मीटर के मान लिखा जा सकता है। उसी तरह अगर एक आलेखी मापनी अगर की रचना करना हो जिसमें क्या हो, मापनी का कथन एक मील हो और एक मील ओरिजिनल और मैप पर उसको एक इंच में दिखाना हो, जिसे मील या फरलॉन्ग में अगर पढ़ा जा सके तो क्या करेंगे, तो उसको भी इसी तरह हल करेंगे। यानी तो आलेखी मापनी को बनाने के लिए अगर कोई इंच वाला होगा तो वह कम से कम छः इंच की लंबाई उसकी ली जाती है। छः इंच की लंबाई बराबर क्या, लगभग वो भी पंद्रह सेंटीमीटर ही होगा। तो आलेखी मापनी के लिए निम्नलिखित तरीके से लंबाई ज्ञात की जाती है। एक इंच बराबर पंद्रह मील और तो छः इंच बराबर क्या होगा, एक इंच बराबर एक मील, तो छः इंच का मैं बनाना होगा स्केल, तो उसके बराबर छः मील होगा। तो छः इंच लंबी एक सीधी रेखा खींचा जाएगा इस तरह से। इसे छः बराबर बराबर भागों में बांट दीजिए। दाहिने ओर के पांच भागों में प्रत्येक का मान एक मील रखा जाएगा और एक हम लोग इसको स्पेस छोड़ देंगे। अब बाएं भाग को भी चार बराबर भागों में व्यक्त किया जाएगा और उसे जीरो से शुरू करके करते हुए प्रत्येक भाग का मान दो फरलॉन्ग रखेंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि आठ फरलॉन्ग बराबर एक मील, तो इसीलिए यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक एक मील में इसको डिवाइड करना है फरलॉन्ग को, तो जीरो दो चार छः आठ में डिवाइड कर दिया जाएगा। एक आलेखी मापनी बनाइए जिसमें दिया गया है कि निरूपक भिन्न एक अनुपात पचास हजार है तथा दूरियों को मील या फरलॉन्ग में अगर व्यक्त करना हो तो यहाँ पर एक इंच बराबर पचास हजार इंच, तो हम छः इंच, छः इंच का ही स्केल लेंगे, तो छः इंच बराबर छः इंच बराबर क्या होगा, पचास हज़ार गुना छः। लेकिन हम लोग जानते हैं कि इसको अगर मील में चेंज करना हो तो एक मील बराबर तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ इंच होता है, उसको उतना भाग दे दीजिए, यानी छः इंच बराबर चार दशमलव सात तीन मील होता है, लेकिन उसको पूर्णांक में व्यक्त किया जाता है, इसलिए हम लोग इसके पास कौन है, चार दशमलव सात मील के नज़दीक पाँच है अंक। अतः अब रेखा की लंबाई को पाँच किलोमीटर के रूप में व्यक्त करने के लिए कुछ किया जाए, जैसे छः इंच की रेखा के लिए चार दशमलव सात तीन मील को व्यक्त किया गया, तो इसलिए छः हो तो छः इंच के छः हो गया। अब हमको पाँच मील के रेखा में इसको व्यक्त करना है, तो एक मील बराबर क्या होगा, छः गुना पाँच बटे चार दशमलव सात तीन, इस तरह से इसको डिवाइड कर दीजिए तो क्या आ जाएगा आपको, आपको पाँच मील के लिए जो जितनी लंबी रेखा चाहिए वो आ जाएगा। और क्या आएगा, छः दशमलव तीन चार इंच के द्वारा पाँच मील की दूरी को व्यक्त किया जा सकता है। और यह एक यहाँ देखिए, यह एक फरलॉग है। हम लोग फरलॉग जानते हैं कि आठ फरलॉग बराबर एक मील, तो एक दो तीन चार जैसे पाँच हो गया, यह एक होगा, दो होगा, तीन चार पाँच। देखते हैं क्या है यह। छः दशमलव तीन इंच को, ओ छः दशमलव तीन इंच को यह पाँच मील का बनाना था। इंच को, इंच की असमान रेखा को पाँच बराबर भागों में बांट लेंगे। पुनः बाएं भाग को फरलॉग में व्यक्त किया जाएगा, यानी पहला मील जो होगा वह फरलॉग में, तो यहाँ देखिए एक दो तीन एक चार भाग में उसको बांट देंगे, यानी दो फरलॉग के दो, दो सौ चार सौ आठ सौ इस तरह किया जाएगा, दो चार आठ बराबर यह एक मील, यह दो मील, तीन मील, चार मील और पाँच मील जो हम लोग वहाँ बनाए थे वही यह पाँच मील का एक मैप हो गया, स्केल हो गया। अब अगले बार मिलेंगे तो इसके नए चैप्टर में, तब तक धन्यवाद। आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। यह क्वेश्चन क्या था, निम्नलिखित में से कौन सी विधि मापने की सर्वाधिक विधि है? तो उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था यही निरूपक भिन्न था। और मानचित्र की दूरी को मापनी के किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो मानचित्र का जो दूरी होता है, मानचित्र की दूरी को मापनी के किस रूप में, तो मानचित्र की दूरी को, तो मानचित्र की जो दूरी होती है उसको किससे व्यक्त किया जाता है? तो उसको निरूपक भिन्न द्वारा व्यक्त किया जाता है। और मापनी में अंश व्यक्त क्या करता है? तो यह अंश और हर, तो अंश ऊपर वाला होता है और नीचे वाला हर, तो अंश बराबर मानचित्र की दूरी, हर बराबर धरातल की दूरी। और आगे वाला जब अगली बार मिलेंगे तो इसमें क्वेश्चन आंसर आदि बनाएंगे। तब तक धन्यवाद। और आज अगली बार अक्षांश, देशांतर और समय के बारे में पढ़ेंगे। तब तक धन्यवाद। आशा करते हैं कि यह प्रयास जरूर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।